लड़की स्कूल से लोट कर घर जा रही थी तब उसे चार किड्नैपर ने किड्नैप कर लिया और उनमें से एक तो उस लड़की से जबरदस्ति शादी करना चाहता था पुलिस लड़की को डून रही थी लेकिन उन्हें भी कोई सुराक नहीं मिल रहा था देखते ही देखते एक हफ्ता बीद गया और पुलिस को वो लड़की सही सलामत तीन शेरों के साथ मिली संसार के विभिन भागों में बड़े बड़े जंगली जानवर पाये जाते हैं इन जंगलों में जंगली जीव निवास करते हैं जंगली जीवों को अपने आवाद से भोजन एवन सुरच्चा प्रापती हैं लेकिन जैसे जैसे जंगल करते जा रहे हैं वैसे वैसे इनकी संख्या में कमी आ रही है जंगल में बड़े आकारवाले भयानक और हिंसक जीवों का निवास होता है लेकिन कभी कभी ये हिंसक जीवों हमारी जान बचा कर इनसानों के प्रत प्रेम भाव का परिचे भी देते हैं तो आज मैं आपको कुछ ऐसे ही जंगली जानवरों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्हों ने इनसानों की जान बचाई है जब एक शेर ने किडनेप्ट गर यानि अपहरत लड़की को बचाया तो उस्तो ये घटना है सन 2005 की जब एक लड़की स्कूल से लोट कर घर जा रही थी तब उसे चार किडनेपर ने किडनेप कर लिया और उनमें से एक तो उस लड़की से जबरदस्ती शादी करना चाहता था पुलिस लड़की को डून रही थी लेकिन उन्हें भी कोई सुराक नहीं मिल रहा था देखते ही देखते एक हपता बीट गया और पुलिस को वो लड़की सही सलामत तीन शेरों के साथ मिली चकित हो गई लेकिन शेरों ने उस लड़की को पुलिस के पास छोड़ दिया और वापस जंगल की और चले गए कुछ विशे सग्यों ने कहा सेर ने लड़की को इसलिए बचाया क्योंकि लड़की की रोने की आवाज सेरों के बच्चों जैसी थी वैसे ये बात सच हो ना हो लेकिन एक बात जरूर सथ है कि सेरों ने लड़की को किन्नेपर से बचाया जब एक भेल ने एक गोता खूर को बचाया दोस्तों ये घटना है संदोहजा नौकी जब चीन के पोलर लेंड अक्वेरियम में फ्री डाइविंग कॉम्प्टीशन हो रहा था और उनमें से एक कॉम्प्टीटर बहुँच ज़्यादा ठंडे पानी में जाने लगा और उसके पैरों में एठना गई अब वह अतैर भी नहीं पा रहा था और तभी एक भेल जो उस टैंक में रहती थी वहां से गुजर रही थी उसको अंदाजा हो गया कि कुछ ठीक नहीं है और उसने औरत के पैरों को मुह में रखकर उसे टैंक के उपर पहुचा दिया जहां उसे लोगों ने बचा लिया दोस्तो एक बात तो माननी पड़ेगी अगर वा वेल उस औरत की मदद ना करती तो उस औरत का बचपाना संभव नहीं था जब एक गोरीला ने छोटे बच्चे को बचाने का प्रयास किया दोस्तो सन 1986 में एक छोटा बुच्चा चिलिया घर देखने गया वो चिलिया घर में बहुत मजा कर रहा था तभी अचानक से गोरीला के बाड़े में गिर गया और उसके सिर पर चोटा गई तभी जम्बो नामक गोरीला ने उसे देख लिया और तुरंत उसके करीब आ गया वा उसकी पीट को रगड़ कर उसे आराम देने की कोशिस्त कर रहा था हालांकी जम्बो नैया तुरंत इस पस्ट कर दिया की लड़का सुरचित था चिडिया घर के करमचारियों के आने तक वा उनके साथ रहा और चिडिया घर के करमचारियों ने उस बच्चे का इलाज करवाया और वा बच्चा कुछ दिनों में ठीक हो गया जब एक बहुत बड़े कच्छुए ने एक महिला को बचाया तो तो ये घटना है सन 1974 की जब 62 साल की महिला समंदर में डूब रही थी क्योंकि उसका जहाद समंदर में डूब गया था और वा करोया मरो की स्थित में थी वा जैसे तैसे समंदर में तैर रही थी तभी एक बड़ा सा कच्छुआ आया उस महिला ने उस कच्छुए की पीट को हाथ से पकर लिया और वा कच्छुआ उस महिला को खीच के दूसरे सिप के पास ले गया वो महिला जैसे तैसे उस सिप पर बैठ गई फिर भी कछुए कि उस महिला की मदद करके चैन नहीं आया और वासिप के पीछे पीछे ये देखने के लिए चलने लगा कि सब कुछ सही है या नहीं जब एक हिरन ने हमलावर को डरा कर भगा दिया दोस्तो हिरन एक बहुत ही सुन्दर जानवर है पर इसका मतलब यहां नहीं है कि वा तनिक भी डरावना नहीं है दोस्तो ये गटना है सन 2012 की सरदियों का मौसम था और एक लड़की पार्टी से घर जा रही थी और उसने सोचा था वा पैदल ही घर जाएगी वा लड़की आधी दूर पहुँच गई थी तभी एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया और वा लड़की को खीच कर ले जा रहा था तभी उसने देखा कि एक हिरन जाग गया है उस लड़की के चिलाने से और वा हिरन जोर जोर से चीखने लगा हिरन के चीखने की आवाद से वा विक्ती डर गया और उस लड़की को छोड़के भाग गया दोस्तो इस हिरर ने अंजाने में लड़की की जान बचाई दोस्तो इसमें से कौन सी घटना आपको सबसे अच्छी लगी कमेंट सक्सन में जरूर बताएं और हाँ वीडियो को कर दीजिये लाइक और चैनल को कर दीजिये सबस्क्राइब मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टाटा गुड़ बाई